नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त हर्ष बंसल दोस्तों आपका स्वागत है योट्यूब चैनल मिस्टर ग्रोथ में आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने मोबाइल को लेटेस्ट वर्जिन में अपग्रेड कर सकते हैं और वो भी बिना कोई पैसे खर्च किये फ्रेंट्स एक्चुली काफी यूजर आपको पता होगा कि अपने मोबाइल को लेटेस्ट वर्जिन में अपग्रेड करना चाते हैं और कुछ यूजर तो ऐसे भी होते हैं कि वो शोपकीपर के पास बगयरा जाकर अपने कुछ पैसे खर्च करके भी मोबाइल को अपडेट करवाने की कोशिश करते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसके लिए कोई पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है और ना ही किसी शोपकीपर के पास आपको जाने की जरूरत है आप खुद अपने मोबाइल में से ही इंटरनेट के थरू अपने मोबाइल को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर सकते हो और इसके लिए आपको कुछ भी पै नहीं करना पड़ेगा इसके साथ ही मैं आपको कुछ टिप्स भी बताऊंगा देखे इसके लिए आपको दो चीज़ें करनी होगी एक तो आपके मोबाइल की बैंटरी फुल चार्ज हो या फिर आपका मोबाइल अपडेटिंग के टाइम चार्जिंग पर लगा हो मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद देखे आपको सबसे लास्ट में नीचे का ओप्शन मिल जाएगा अबाउट फॉन आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद देखे फर्स्ट ओप्शन है सिस्टम अपडेट तो यहाँ पर क्लिक कर दीजी, इसके बाद देखे, system update, checking for updates, यानि कि आपका mobile, internet के थुरू, चेक कर रहा है कि क्या इसका latest version available है या नहीं, देखे, कुछ दिन पहले ही मैंने अपने mobile को latest version में update किया है, तो इस तरह से आप भी अपने mobile को check किजी कि यहाँ पर शायद आपका और देखे, friends, मैं आपको इसमें एक advice ये भी दूँगा, कि जब भी mobile company की तरफ से official update आए, mobile को update करने के लिए, उसका version update करने के लिए, तभी आप update करें, कहीं भी पैसे मत खर्च करें, किसी भी shopkeeper के पास चकर मतल गाए, mobile को update वगारा होने के लिए, जब भी official update आएगी, तभ अपने mobile को update करें, यहाँ पर देखिए, अगर आपके mobile का update version available होगा, तो यहाँ पर आपको option show हो जाएगा, कि ये वाला version आपके mobile के लिए available है, तो उसमें आपको next या ok वगारा जो भी instruction आप खुद पढ़ लीजेगा, इस तरह से click करके आपका mobile इसमें कई बार reboot भी होता है, यानि की restart होता है, तो यह सारी processing आप अपने आप चलने दीजिए, जो भी कोई next या ok के option आएगे, वही आपने select करने होगे, और इस तरह से आपको 15 या 20 मिनिट शायद लगेंगे, बाकी आपकी internet की speed पर depend करता है, और आपका mobile latest version में update हो जाएगा, इसके लिए आप अपने कि latest version में update कर लेंगे, प्लीज लाइक जुरूर कीजिएगा इस वीडियो को, ताकि आपके सभी दोस्तों के पास ये वीडियो पहुँच पाएं, और वो भी अपने mobile का latest version update कर पाएं, और friends अगर आपने पहले से Mr.Growth चानल को subscribe कर लिया है, तो आपका बहुत बहुत शुक्रि benefit के लिए तो वो आपकी मिस्त ना हो, ठीक है फ्रेंट जल्दी मिलते हैं को नहीं वीडियो के साथ,